Hello everyone, welcome to JCC English. तो देखिए ट्रांसलेशन जीरो से Advance level तक पढ़ाया जा रहा है, जिसमें पार्ट 51 है, जिसमें पढ़ रहे हैं आप लोग बाध्यता या अनिवार्यता सूचक वाक्य, जिसमें आज हम सीखने वाले हैं will have to का यूज। ठीक है, will have to का यूज हम कहाँ पे करेंगे और किस कंडीशन में करेंगे, तो चलिए जानने के लिए करते हैं हम आज के वीडियो को स्टार्ट। तो देखिए हिंदी का जो आर्डर होगा, धातु होगा, धातु मतलब एक क्रिया होगी और उस क्रिया के लास्ट में ना या नी लगा होगा और उसके लास्ट में पड़ेगा, पड़ेगी, होगा या होगी। जैसे मुझे स्कूल जाना होगा या मुझे स्कूल जाना पड़ेगा। ठीक है, इस प्रकार का सेंटेंस होगा। इंग्लिश में आपको सब्जेक्ट लिखना है, सब्जेक्ट के बाद में आपको विल हैव लगा देना है या तो आपको शैल हैव लगा देना है, कोई दिक्कत नहीं है। आप चाहे तो विल हैव सभी के साथ में लगा सकते हैं, चाहे तो आप सभी के साथ में शैल हैव लगा सकते हैं। फिर आपको इन्फिनिटिव लिखना है, मतलब आपको टू लिखना है और टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखना है। इस प्रकार से आपको सेंटेंस बनाना है। तो चलिए हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको देखते हैं। करा उसे जुर्माना देना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, he will have to pay a fine. हमें जाना पड़ेगा, तो we will have to go. मुझे देखना पड़ेगा, I will have to see. आप शैल का भी यूज हर जगह कर सकते हैं। उसे भीख मांगनी होगी, he will have to beg. मुझे लड़ाई करनी पड़ेगी, I will have to fight. उन्हें भोजन बनाना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा, they will have to cook food. Next example, हमें कल स्कूल नहीं जाना पड़ेगा, तो निगेटिव है तो हम निगेटिव में बना देंगे, we will not have to go to school today. We will not have to go to school today. Next example, हमें उसका साथ देना होगा, तो we will have to stand by him. Stand by मतलब किसी के साथ देना, किसी के साथ खड़े होना, मतलब किसी का साथ देना। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल, मुझे तुम्हारे लिए कुछ करना पड़ेगा, तो I will have to do something for you. ठीक है, I will have to, यहाँ पे क्या रहेगा, डू रहेगा। ठीक है, यहाँ पे I will have to do something for you. I will have to do करना पड़ेगा, करने का होता है डू, डी ओ, डू आपको लगा देना है, ठीक है। I will have to do कुछ के लिए समथिंग और तुम्हारे लिए for you. I will have to do something for you. तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा। तो चलिए हम देखते हैं आज के लिए क्या मिला हुआ है। हमें वहाँ जाना पड़ेगा, इसको आप हमें कमेंट बॉक्स में इसका ट्रांसलेशन क्या होगा ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो कैसा लगा आप बताइएगा। मिलते हैं हम आपसे अगले पार्ट में, तब तक के लिए थैंक्स, गुड बाय।